Dear students, warm welcome. आज हम कुछ थोड़ा हटके करते हैं। ये जो आपके सामने है ये दो कंपाउंड microscope हैं। आज हम इनको कैसे यूज़ करते हैं और इनके कौन-कौन से पार्ट हैं उसके बारे में थोड़ा स्टडी करेंगे। तो let's start with the base. ये जो सबसे नीचे वाला हिस्सा होता है बच्चे, इसको बोलते हैं बेस। बेस के बाद यहाँ पे एक आपको ये दिख रहा होगा, ये ध्यान से देखिए, ये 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 कॉन्केव मिरर है। ये किसका काम करता है? ये रिफ्लेक्टर का काम करता है। जिधर से भी लाइट आ रही होती है हम उस तरह से इसको एडजस्ट करके ये कोशिश करते हैं कि जो लाइट है वो यहाँ पे देखिएगा चेंज होगा थोड़ा सा। ये देखिए यहाँ, यहाँ ध्यान देना ये आपने इसी पे, तो यहाँ कलर चेंज, आपको देखो लाइट चेंज कर दी है। तो इस तरह से हम इस रिफ्लेक्टर से लाइट को यहाँ तक पहुंचाते हैं ताकि जो स्पेसिमेन है वो बहुत अच्छा विजिबल हो जाए। इस तरह से अगर आप ये नीचे देख रहे हैं तो दिस इज कॉल्ड कंडेंसर। इसको क्या कहा जाता है? कंडेंसर कहा जाता है। इससे लाइट को कम या ज़्यादा किया जा सकता है। उसके बाद ऊपर चलते हैं, जो ये चीज़ है दिस इज कॉल्ड स्टेज, इसको स्टेज कहा जाता है। और इस स्टेज पे ही हम क्या करते हैं, जब भी कोई slide रखनी है इस स्टेज के ऊपर slide को रखा जाता है। जब हम इसके ऊपर slide रख देते हैं तो ये slide यहाँ से ना हिले, इसलिए इसके ऊपर क्या लगाया जाता है, ये क्लिप्स लगा दिए जाते हैं ताकि ये slide अब फिक्स हो जाए। अब slide के बाद क्योंकि यहाँ हमने ऑब्जेक्ट को देखना होता है तो इसका ये वाला जो नीचे वाला ये वाला इसके अंदर this is called object piece. अगर मैं इसको खोल के दिखाऊं तो इस तरह से इसको खोला जा सकता है, इसमें लेंस रहते हैं। ये रहा हमारा ऑब्जेक्ट पीस। ऑब्जेक्ट पीस से ऊपर चलते हैं तो इतनी जो ज-, ये वाली जगह है this is called body tube, तो ये इसकी बॉडी है। और ऊपर चलते हैं तो ये रहता है हमारा आई लेंस, आई पीस के बीच में होता है, ये इसका आई लेंस है। अब बैक साइड पे चलते हैं, इसके सिवा जो हम अगली चीज़ों को देख रहे हैं, जो साइड से बेस से एक और चीज़ चली, बेस से यहाँ से चले हम, अब इधर चलते हैं तो ये जो ये नट होता है ये इसको बोलते हैं स्विवल। स्विवल का काम क्या है कि आप अपनी हाइट के हिसाब से इस microscope को एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद ये इसका क्या है, दिस इज कॉल्ड हैंडल, और हमें इसी से microscope को उठाना चाहिए। उसके बाद एक ये स्क्रू है, दिस इज कॉल्ड फाइन एडजस्टमेंट। जब हम एक बार स्पेसिमेन को एडजस्ट कर लेते हैं तो उसके बाद वो हमें ज़्यादा क्लियर दिखे, इसके लिए हम किसको यूज़ करते हैं, फाइन एडजस्टमेंट को यूज़ करते हैं। इसी तरीके से ये है, this is called coarse adjustment. Coarse मतलब ये जो ट्यूब है इसको ऊपर नीचे करता, देख सकते हैं आप ध्यान से, ट्यूब नीचे जा रही है और ट्यूब ऊपर जा रही है। तो पहले इस तरह से हम ऊपर नीचे एडजस्ट करके जब हमें स्पेसिमेन थोड़ा थोड़ा दिखना शुरू हो जाता है, फिर हम किसकी यूज करते हैं, फाइन एडजस्टमेंट को यूज करते हैं। तो इस प्रोसेस से हम सारे microscope को देख सकते हैं। ये तो था सिंपल, जिसको हमने बोला कंपाउंड microscope. इसी तरीके से ये दूसरा microscope है, दिस इज कॉल्ड, इसमें एक प्रोजेक्शन का फीचर है, एक लाइट का फीचर रहता है। है इसके अंदर एक अलग चीज क्या है, एक तो इसका स्विच रहता है। जब हम स्विच ऑन करते हैं तो ऑटोमेटिकली लाइट यहाँ एडजस्ट हो जाती है। और इस वाले microscope में हमें क्या करना पड़ रहा था, इस रिफ्लेक्टर को एडजस्ट करना पड़ता है। एक तो लाइट क्लियर है, दूसरा क्या है, सेम सिस्टम है, ये इसका कोर्स एडजस्टमेंट आप देख सकते हैं। जब इसका कोर्स एडजस्टमेंट हम हिलाते हैं तो हिलती क्या चीज है, बॉडी ट्यूब हिलती है। तो क्या हिल रही है आप देखिए, बॉडी ट्यूब। लेकिन जब इसका हम कोर्स एडजस्टमेंट हिलाते हैं तो इसका स्टेज हिलता है। ये एक डिफरेंस रहता है इसके अंदर। नीचे जो है ये फाइन एडजस्टमेंट है, जब यहाँ से हमें थोड़ा थोड़ा दिखना शुरू हो जाएगा तो फिर हम इससे क्या करते हैं, क्लियर कट देख लेते हैं। और एक चीज और इसके अंदर एक्स्ट्रा रहती है कि जब हमने इसको यहाँ से ध्यान से देख लिया, हमें slide विजिबल होगी, हम यहाँ से इसको हटा देते हैं और इसके ऊपर इस प्रोजेक्शन हेड को लगा देते हैं। इस प्रोजेक्शन हेड में जो भी नीचे इमेज होगी वो आपको, अभी तो slide नहीं है तो वो दिख जाती है। अभी आपको करके दिखाते हैं। अब एक हम slide को थोड़ा सा यूज करके देखते हैं कि हम किस तरह से इसको यूज करेंगे। ये मेरे पास क्या है, ये ट्रेडेस्केंशिया या नील पत्ती है। इसको जब भी हमने फोल्ड करना, बैक साइड को टिक की आवाज से फोल्ड कीजिए और फिर ध्यान से इसको इस तरह से छील दीजिए। जब आप इसको प्यार से छीलेंगे तो आपको इसमें क्या दिखाई देगा, ये लोअर एपिडर्मिस क्लियर हो जाएगी। ये स्किन जैसी दिखती चीज, ये क्या है, लोअर एपिडर्मिस है। लोअर एपिडर्मिस को, लोअर एपिडर्मिस को, ये जो लोअर एपिडर्मिस है इसमें से जो मैंने कहा बिल्कुल क्लीन क्लीन हिस्सा है, ये वाला जो स्किन की तरह लग रहा है, इसको हम क्या करते हैं, slide के ऊपर फैला देते हैं। जब slide के ऊपर हमने इसको फैला दिया तो हम इसको कहाँ रखेंगे, स्टेज के ऊपर रख देंगे। जब आप इसको स्टेज के ऊपर रखोगे फिर इसको लाइट को ऑन करोगे। लाइट ऑन करने के बाद हम पहले कोशिश करेंगे कि हम इसको टेन एक्स के साथ फिट करें।
हम किसी बच्चे को बोले यहाँ पे कि बेटा इसके अंदर इधर को ये दिखाई दे रहा है, इधर को ये दिखाई दे रहा है, तो उसको नहीं पता लगता है। हम इसको निकालने के बाद क्या करते हैं, इस प्रोजेक्शन हेड को लगा देंगे। जब इस प्रोजेक्शन हेड को लगा देंगे तो जो ये सारी की सारी स्लाइड है यहाँ विजिबल होगी। यहाँ से हम किसी भी बच्चे को समझा सकते हैं कि ये देखो ये स्टोमेटा है और ये इसके दोनों ही गार्ड सेल है। अगर हम उस बच्चे को ये दिखाते अपनी आँख कहाँ लगाई होती, हमने यहाँ अंदर लिखाई होती, फिर बोलते राइट साइड को देखना, लेफ्ट साइड को देखना, ऐसा दिखेगा वैसा दिखेगा, तो इतनी पॉसिबिलिटी नहीं रहती। आप यहाँ से देखिए, मैं कोर्स एडजस्टमेंट को थोड़ा सा हिलाऊँगा और उससे देखिए कैसे फर्क पड़ता है। ये कोर्स एडजस्टमेंट सेटिंग है। अब मैं फाइन से कर रहा हूँ, जो फाइन एडजस्टमेंट इसको और ज़्यादा क्लियर कर देता है। आप देख सकते हैं ये वो जगह है जहाँ से मुझे कुछ नहीं दिखाई दे रहा है और ये सारे क्या हैं, these are the stomatas. यहाँ आपको क्लियर क्लियर कट दिख रहे होंगे स्टोमेटास। ये देखिए, ये बीच में छेद है स्टोमेटा और दोनों साइड पे क्या है, गार्ड सेल है। तो इस तरह से हम इस प्रोजेक्शन से बच्चे तक इंफॉर्मेशन बड़ी आसानी से पहुँचा सकते हैं। लेकिन ध्यान रखना चलाते हुए कि जैसे आपका काम ओवर हो जाए लाइट को ऑफ कर दीजिए, क्योंकि एक्सेस हीटिंग से एलिमेंट इसका जल जाता है। और दूसरा क्या ध्यान रखना है, जब भी आपने काम शुरू करना है स्टार्टिंग में कभी भी हाई रेजोल्यूशन के साथ काम नहीं करना। हाई रेजोल्यूशन मतलब हम स्टार्टिंग करेंगे, ये लिखा टेन एक्स, इसका मतलब है कि नीचे जो स्पेसिमेन है वो आपको कितने गुना बड़ा दिखेगा, ten times the size of the specimen जो विजिबल हो जाएगा microscope टेन टाइम हो जाएगा। फिर इसको बढ़ा के हम और यूज कर सकते हैं, ये देखिए ये कितना है, ट्वेंटी एक्स। ये दोनों क्या है, ये तो थे आई पीस की बात। जरा ऑब्जेक्ट की लेंस की बात करते हैं, इसमें भी दो तरह के रहते हैं, इसको जरा ध्यान से देखेंगे। ये टेन एक्स है, अगर ये टेन है और ऊपर भी कितना आता है टेन, तो टेन इंटू टेन हंड्रेड, तो आपको जो चीज़ है वो कितने टाइम बड़ी दिखाई देगी, the size of the image will be hundred time. लेकिन ऊपर आपने ट्वेंटी एक्स यूज किया और नीचे भी कौन सा यूज किया टेन, तो कितना हो जाएगा ये, it will become two hundred time. Similarly अगर हम ये फोर्टी फाइव एक्सिस को यूज करते हैं ऊपर टेन एक्स, तो कितना हो जाएगा फोर हंड्रेड फिफ्टी टाइम, और नीचे फोर्टी फाइव है ऊपर कितना है ट्वेंटी, तो the size of the image is nine hundred times than the actual object. और एक इंपॉर्टेंट चीज कि जब हम स्टार्टिंग करते हैं तो मैंने कहा नीचे कौन सा होना चाहिए, टेन एक्स से शुरू करना है। टेन एक्स की जो ये वाली नोज है ये छोटी होती है, इसलिए हमारा जो बॉडी ट्यूब है वो काफी ऑब्जेक्ट के पास होती है। लेकिन एक ध्यान रखना है कि हमें ज्यादा क्लियर देखना तो 45 शिफ्ट करना पड़ेगा। 45 शिफ्ट को कैसे चेक करते हैं, अगर मैं इसको देखेंगे आप तो मैं इसको हिलाऊँगा, देखिए ये टक की आवाज आएगी यहाँ, जब ये टक आ जाए तो समझ लो कि आपके जो लेंस है वो अपनी प्रॉपर पोजीशन पे आ गया हुआ है। अब आप इसको, लेकिन एक ध्यान रखना है, टेन एक्स से फोर्टी फाइव को शिफ्ट करेंगे। ध्यान से देखिए, जब यहाँ पे फोर्टी फाइव है तो इस जगह पे है मान लीजिए, राइट। अब मैं टेन एक्स को लेके जाता हूं वहां पे, देखिए टेन एक्स के साथ गैप कितना नीचे, लेकिन उसी जगह पे जो हमारा फोर्टी फाइव है जहां गैप नहीं है। तो कई बार क्या होता है कि हमने टेन एक्स पे जब चेक कर रहे होते हैं तो फोर्टी फाइव पे शिफ्ट करते हैं तो हम ध्यान नहीं देते हैं, हम बॉडी ट्यूब को कोर्स एडजस्टमेंट से इस तरह से ऊपर नहीं करते हैं, तो हमारी जो slide है वो ब्रेक हो जाती है। तो इन्हीं चीजों का ध्यान रखते हुए microscope को use.
These are the various parts of the microscope as shown in the figure. आप यहाँ से देख सकते हैं, this is base, this is the concave mirror, this is condenser, then slide, clip, stage, swivel and objective lens is this, this is body tube, top is eyepiece, coarse adjustment, fine and arm. तो यही पार्ट्स हमने वहाँ डिस्कस किए हैं, आप इनको नोटबुक पे ड्रॉ कर लीजिए, आगे काम आएंगे।